राज महल से निकल कर महर्श्री विश्वा मित्र सर्यू नदी की आर बढ़े दोनों राजकुमार साथ थे उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुँचने के लिए विश्वा मित्र ने अयोध्या के निकट नदी पार नहीं की दूर तक सर्यू के किनारे किनारे चलते रहे दक्षी तड़ पर उसी तड़ पर जिस पर अयोध्या नगरी थी वे चलते रहे नदी के घुमाव के साथ साथ राज महल पीछे चूट गया उसकी आखिरी बस्ती भी निकल गई चलते चलते एक तीखा मोड आया तो सब कुछ दृष्टी से ओजल हो गया राम और लक्ष्मन ने एक बार भी पीछे मुड कर नहीं देखा उनकी नजर सामने थी महरशी विश्वा मित्र के सधे कदमों की और सूरज की चमक धीमी पढ़ने लगी शाम होने को आई राजखुमारों के चेहरे पर थकान का कोई चिन नहीं था उत्साह था वे दिन पर पैदल चले थे आर चलने को तयार थे महरशी अचानक रुके उन्होंने आसमान पर दिश्टी डाले चिडियों के धुंड अपने बसेरी की आव लोट रहे थे आसमान मटमेला लाल हो गया था चरवाहे लोट रहे थे कायों के पैर से उठती धूल में आथे छीपे हुए हम आज रात नदी के तड़ पर ही विश्राम करेंगे महरशी ने पीछे मुड़ते हुए कहा दोनों राजकुमारों के चेहरे के भाव देखते हुए विश्वा मित्र हलका सा मस्कुराए राम के निकट आते हुए उन्होंने कहा मैं तुम दोनों को कुछ विद्याएं सिखाना चाहता हूँ इन्हें सीखने के बाद कोई तुम पर प्रहार नहीं कर सकेगा उस समय भी नहीं जब तुम नीन में रहो रामोल अश्मर नदी में मुहा हाथ धोकर लोटे महर्शी के निकटा कर बैठे विश्वा मित्र ने दोनों भाईयों को बला अती बला नाम की विद्याएं सिखाई रात में वे लोग वहीं सोए तिनकों और पत्तों का वेस्तर बना कर नीन्द आने तक महर्शी उनसे बात करते रही सुबह हुई यात्राफे शुरू हुई मार्ग वही था सर्यू नदी के किनारे किनारे चलते चलते वे एक ऐसी जगह पहुँच गए जहां दो नदियां आपस में मिलते थी उस संगम की दूसी नदी गंगा थी महर्शी अब भी आगे चल रहे थे लेकिन एक अंतर आ गया था राम लक्ष्मन अब दूरी बना कर नहीं चलते थे महर्शी के ठीक पीचे थे तकि उनकी बातें ध्यान से सुन सकें रास्ते में पढ़ने वाले आश्रमों के बारे में वहां के लोगों के बारे में व्रिक्षों वनस्पतियों के सम्मंद में स्थानिय एतिहास उसमें शामिल होता था आगे की यत्रा कठिन थी जंगलों से होकर उससे पहले उन्हें नदी पार करनी थी रात में ऐसा करना महर्षी विश्वा मित्र को उचित नहीं लगा तीनों लोग वहीं रुख गए संगम पर बने एक आश्रम में अगली सुबह उन्होंने नाव से गंगा पार करी नदी पार जंगल था घना तुरगम सूरज की किरने धर्दी तक नहीं पहुंसते थे इतना घना और वहें दरावना भी था हर ओर से जिंगुरों की आवाद जानवरों की दहार रकश धनियां राम और लक्षमन को आस्वस्त करते हुए महर्षी ने कहा ये जानवर और वनस्पतियां जंगल की शोभा है इसे कोई डर नहीं है असली खत्रा राकश शी ताड़का से है और वहें यहीं रहती है तुम्हें वहे खत्रा हमेशा के लिए मिटाना है ताड़का के डर से कोई उस वन में नहीं आता था जो भी आता ताड़का उसे मार डालती अचानक आक्रमन कर देती उसका डर इतना था कि उस सुन्दर वन का नाम ताड़का वन पड़ गया था राम ने महर्षी की आग्या मान ली धनुष पर प्रतिंचा चड़ाई और उसे एक बार खीच का छोड़ा इतना ताड़का को क्रोधित करने के लिए बहुत था तंकार सुनते ही क्रोध से बिल्विलाई ताड़का गरजदी हुई राम की और दोरी दो बालकों को देखकर उसका क्रोध और भी भड़क गया जंगल में जैसे तुफान आवया विशाल काई पेर कांप उठे पत्ते तूटकर इधर उधर उड़ने लगे धूल का घना बादल चावया उसमें कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता था फिर ताड़का ने पत्थर बर्शाने शुरू कर दिये राम ने उस पर बान चलाए रक्षमर ने भी निशाना साधा ताड़का मानों से गिर गई राम का एक मानों सकी हिर्दय में लगा और वह गिर पड़ी फिर उठ नहीं पाई विश्वा में तर बहुत प्रसंद हुए उन्होंने राम को गले से लगा लिया उन्होंने दोनों राजकुमारों को सोत रहके नए अस्त्र और शस्त्र दिये उनका प्रयोग करने की विधी बताई उनका महत्व भी समझाया महरशी का आश्रम वहां से अधिक दूर नहीं था लेकिन तब तक रात हो चली थी विष्वा मित्र ने वह दूरी अगले दिन तैय करने का निर्णे किया ताडका मर चुकी थी उसका भै नहीं था तीनोंने रात वहीं बिताई ताडकावन में जो अब पूरी तरह से भै मुक्त था सुबह जंगल बदला हुआ था अब भै ताडकावन नहीं था क्योंकि ताडका की भैयानक अवाजें गायब हो चुकी थी पत्तों से गुजरती हुई हवा थी उसकी सरसराहट का संगीत था चेडियों की चहचाहाट थी शांती थी तश्वीर बदल गई थी सिथांत का अंतिम पड़ाव था महर्शी का आश्रम रास्ता चोटा भी था वनुहारी भी प्राकरतिक संदर्य का आनन लेते हुए तिनों लोग जल्दी ही आश्रम पहुँच गई आश्रम वासियों ने उनकी अगवानी की अफिनंदन क्या उनकी प्रसनता दुगनी हो गई थी महर्शी विश्वा मित्रिस के आश्रम से लोटने की खुशी राम लक्षमन के आगमन का सुख विश्वा मित्र यग्य की तयारियों में लग गई अनुस्थान प्रारम हुआ आश्रम की रक्षा के जिमेदारी राम लक्षमन को सौंप कर महर्शी आश्वत थे अनुस्थान अपने अंतिम चरण में था पूरा होने वाला था कुछ ही दिनों में पांच दिन तक सब ठीक ठाक चलता रहा शांती से निर्विगन लगता था कि राजकुमारों की उपस्तिती ने ही रक्षशों को भगा दिया है राम लक्षमन ने व्यग्य पूरा होने तक सोने का निर्ने छोड़ दिया था और वे लगातार जागते रहे चोकस रहे कमर में तलवार पीठ पर तुनेर हाथ में धनूश और प्रतंचा चड़िवई का स्थिती के लिए तयार अनुस्थान का अंतिम दिन अचानक भैयानक कान आवाजों से आस्मान भर गया सुबाहू और मारिच ने राक्षशों के दलवल के साथ आश्रम पर धावा बोल दिया मारिच क्रोदित था यग्ये के अलावा भी इस बात से कि राम लक्षमन ने उसकी मा को मारा था ताड़का को राम ने राक्षशों का हमला होते ही कर्य वही की धनूश उठाया और मारिच को निशाना बनाया मारिच बाण लगते ही मुर्चित हो गया बाण के बेग से बहुत दूर जागर गिरा समुद्र के किनारे वह मरा नहीं जब होश आया तो उठकर दक्षिन दिशा की और भाग गया राम का दूसरा बाण सुबहु को लगा उसके प्रण वही निकल गए सुबहु के मने पर रक्षश सीना में भगदर मच गई बेचीकते चिलाते भागे कुछ लक्षमन के बाणों का शिकार हुए अन्य जान बचा कर भाग खड़े हुए महरशी बिश्वा मित्र का अनुस्ठान संपन हुआ नाम ने महरशी को परणाम करते हुए पूछा अब हमारे ले क्या आग गया है मुनिवर महरशी ने राम को गले लगाया और कहा कि हम लोग यहां से मित्हिला जाएंगे महराज जनक के यहां पिदेही राज के दर्बाल में मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों मेरे साथ चलो उनके आयोजन का हिस्सा बनो महराज के पास एक अद्भुत शिर्धनुश है तुम उसे भी देखो राम और लक्षमन अगली यात्रा को लेकर उत्साही थे नए स्थान देखने और जानने का अवसर सोन नदी पार करके विश्वा मित्र मित्ला के सीमा के पास पहुँचे अपने शिश्यों और राजकुमारों के साथ वे गौतम रिशी के आश्रम से होते हुए नगर में पहुँचे राजा जनक ने महल के बाहर आकर विश्वा मित्रिका स्वागत किया तभी उनकी दिष्टी राजकुमारों पड़ पड़ी विदेही राज चकित रहे गए बेश्वयम को रोक नहीं पाए महर श्री से पूछा कि सुन्दर राजकुमार कोन है और मैं इनका आकर्शन से खिषता जा रहा हूँ ये राम और लश्मर हैं महराद अश्रत के पुत्र मैं इन्हे साथ लाया हूँ आपका अधवुद धनुष दिखाने विदेही राज ने महर श्री उनके शुष्चों और राजकुमारों के ठहरने की विवस्था की एक सुन्दर उद्यान में अगले दिन सभी आमांतित लोग रिशी मुनी और राजकुमार यग्यशाला में उपस्तेत हुए वहां महर श्री ने फिर धनुष का उलेख किया महराद जनक ने अपने अनुचरों को आग्या दी शिव धनुष को यग्यशाला में लाया जाए शिव धनुष सच्मुच विशाल था रोहे की पेटी में रखा हुआ था पेटी में पहिये लगे वे थे आठ पहिये उसे उठाना लगभग ऐसंबाव था पहियों के सहरे खिसका कर उसे एक से दूसरी जिगे ले जाया जाता था अनुचर मुश्के से उसे खीचते हुए यग्यशाला में ले आये धनुष देखते ही पिजेह राज एक पल के लिए उदास हुगे उन्होंने कहा मुनिवर मैंने प्रतिग्या की है अपने पुत्री सीता के विवाह के संबंद में जो यह धनुष उठा कर उस पर प्रतिंचा चड़ा देगा उसी के साथ सीता का विवाह हुगा अनेक राजकुमारों ने प्रयास किया और रजजित हुए उठाना तो दूर वे उसे हिला तक नहीं सकी प्रतिंचा क्या चड़ाते फिजे हिराज का संकेट समझकर महर्शी विश्वा मित ने राम से कहा उठो वद्स यह धनुष देखो राम ने शे जुका कर गुरू की आग्या स्वीकार कर ली आगे बड़े पेटी का धकन खोल दिया राम ने पहले धनुष देखा और फिर महर्शी को गुरू का संकेट मिलने पर राम ने यह विशाल धनुष सहजी उठा लिया यग्ये शाला में उपस्तित सभी लोग हद पर प्रह गए इसकी प्रतिंचा चड़ा दू मुनीवर राम ने पूछा अवश्य एरी ऐसा कर सकते हो विदेहे राज चकित थे राम ने आसानी से धनुष चुकाया उपर से दवा कर प्रतिंचा खीची दबाव से धनुष बीच से तूट गया उसके दो टुकड़े हो गए बच्चों के खिलोनों की तरह यग्ये शाला में सन्नाटा चागया सब चुप थे एक दूसरे को देख रहे थे सभागार की चुपी महाराज जनक ने तोड़ी उनकी खुशी का ठिकाना नहीं था उन्हें सीता के लिए योग्यवर मिल गया था और उनकी प्रतिग्या पूरी हुई जनक राज ने कहा मुनिवर आपकी अनुमती हो तो मैं महाराज दस्षत के पास संदेश भेजू बाराज लेकर आने का निवंत्रन यह सुप संदेश उन्हें सिक्र भेजना चाहिए महर्शी की अनुमती से दूत अयोध्या भेजे गए सबसे तेज चलने वाले रथों से इसी भी जनकपूर में धूम मच गए बाराज के स्वागत की तयारियां होने लगी नगर की प्रसनता चरम सीमा परप थी महराज जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में भी खुशी चागए आनन फानन में बाराज तयार हुई हाथी घोड़े रत सेना बारात को मिधिला पहुचने में पांच दिन लग गए जनकपूरी जगमगा रही थी हर मार्ग पर तोरण द्वार हर जगह फूलों की चाजर एक एक कोना सुवासित हर घर के प्रवेश द्वार पर वन्दनवार एक एक घर से मंगल गीत मुख्य मार्ग पर दर्शकों की अपार भीड केड़कियों और सज्जों से जहागती मही लाएं एक नजर राम को देख लें राम सीता की जोड़ी दिख जाए विवा से ठीक पहले विदेही राज ने महाराज दश्रत सी कहा राजन राम ने मेरी प्रतिग्या पूरी करके बड़ी वेटी सीता को अपना लिया मेरी इच्छा है कि छोटे पुत्री उर्मिला का विवा लक्षमन से हो जाए मेरे छोटे भाई कुछ थवज की भी दो पुत्रियां है मांडवी औशुत किरती रिपया उन्हें भरत और शत्रगन के लिए स्विकार करे राजा दर्श्यत ने यह प्रस्ताव तत्काल मान लिया विवहा के बाद बारात कुछ दिन जनक पूरी में रुकी बाराती बहु को लेकर अहुत्या लोटे तो राणियों ने पुत्र वधूं की आरती उतारी इस्तियों ने फूल बरसाए संख्चनी से तालियां गुजने लगी यह आनंद उत्सव लगातार कई दिनों तक चलता रहा